So hello everyone and welcome back to another video of Ladi car accessories. मेरा नाम है गिन्नी और आपका बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से मेरी नई वीडियो में और क्रेटा 2020 की एक और नई वीडियो में। आज की वीडियो क्रेटा गाड़ी स्पेशली आई यूपी से। कस्टमर और मेरे बीच में तकरीबन तकरीबन 20-25 दिन का, अगर मैं आपको सारी स्टोरी बताऊं तो 20 20-25 दिन से बात हो रही थी। उन्होंने बोला था उनकी कार आनी है, वो मेरे पास आएंगे, ठीक है, बहुत सारी क्वायरीज होती है। उन्होंने मेरे को फोन करके बोला कि मैं फ्राइडे को आऊंगा आपके पास। मैंने बोला फ्राइडे मेरा वीकली ऑफ होता है, बट कहते हैं कि मैं फ्राइडे आ जाऊंगा, आप मेरा काम करा दो। तो हमने डेढ़ दिन में उनका काम करा। उनकी कार में सब कुछ लगा, एक सीट का उसको छोड़ के फ्लोरिंग हुई, स्टीरियो लगा, स्पीकर्स लगे, रूफ रेल लगी, कैमरा लगा, स्टीयरिंग कंट्रोल, फॉग लैंप लगे, जो हर नेसेसिटी आइटम है, ट्रे लगी, सब कुछ लगा। खास जो उनकी गाड़ी में लगा डायमंड कट अलॉय व्हील्स। मतलब मैं अगर बोलूं हमारे बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं आफ्टर मार्केट में, बट जो एक ये चीज टॉप मॉडल की अगर आप अपनी इस गाड़ी में लगाते हो ई मॉडल में, अगर आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है तो जो एक प्रीमियम लुक लुक आपको अगर ये टॉप मॉडल अलॉयज दे सकते हैं, वो मेरे हिसाब से, मतलब मैंने और भी बहुत से अलॉयज देखे हैं, सिल्वर वाले बहुत अच्छा लगता है, डायमंड कट भी बहुत अच्छा लगता है, वो आपकी चॉइस है, आपकी गाड़ी का कलर कौन सा है उसके ऊपर वो डिपेंड करता है। तो उन्होंने मेरे से, मैं अगर बोलूं कस्टमर की शराफत के बारे में, पैसे की कोई बात नहीं किसी किस्म की, उन्होंने बोला मेरे को सब कुछ बहुत अच्छे तरीके से चाहिए। हमने जी जान लगाई उस गाड़ी को तैयार करने में, अलॉय व्हील्स लगाई उसके अंदर, स्टीरियो लगाया, स्पीकर लगाया, सारा काम आपको वीडियो में अगर आप एंड तक देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा। और अगर आपकी क्रेटा 2020 है, आप एक्सेसरीज के लिए कोई वीडियो ढूंढ रहे हो तो दिस इज द वीडियो जिसमें आपको सारा कुछ देखने को मिलेगा। नेसेसिटीज, लग्जरी, गाड़ी को अच्छा कैसे बना सकते हैं, वो सारा कुछ देखने को मिलेगा। मेरा स्टोर Ladi car accessories दिल्ली में है, karampura main रोड पे, और मेरा मोबाइल नंबर आपको फोन पे दिख ही रहा होगा वीडियो में। अगर आप मेरे से कोई क्वेरी करना चाहते हैं मेरे को व्हाट्सएप कर सकते हैं, अदरवाइज मेरे स्टोर पे डायरेक्टली आ सकते हैं। और इस पूरी गाड़ी को तैयार करने में अगर पैसे की बात करूं तो पैसे लगे एक लाख पांच हजार रुपए, इंक्लूडिंग अलॉय व्हील्स और इंक्लूडिंग उनके टायर जो हमने एक्सचेंज करे। तकरीबन गाड़ी साहब पाँच छह सौ सात सौ किलोमीटर चली हुई थी। अपोलो के टायर उतार के हमने अपोलो के टायर उसके अंदर लगाए, डायमंड कट लगाए, अलॉय व्हील्स, सेंसर्स भी उसके एक्टिवेट कराए जो गाड़ी के अंदर लगे थे, टायर मॉनिटरिंग सेंसर्स जो लगे थे वो भी एक्टिवेट कराए वापस वैसे के वैसे ही। और फिटिंग प्रॉपर करी हर चीज की, क्रोम Accessories भी लगाई, बहुत अच्छी फिटिंग करी। और साथ में आपको कुछ एक खूबियां भी देखने को मिलेंगी। वायरिंग करी, वायरिंग आपको मैं दिखाऊंगा, जो हमने कंपोनेंट्स लगाए हैं, रियर कोएक्सियल लगाए हैं, वो आपको देखने को मिलेंगे। सो आप वीडियो को प्लीज एंड तक देखना, और अगर कोई क्वेरी होती है तो आप मेरे को सीधा व्हाट्सएप कर सकते हो या मेरे स्टोर पे आ सकते हो। Thank you so much. Diamond cut alloy wheels, Creta 2020 E model basic variant diesel का आपके सामने गाड़ी खड़ी है, जिसके अंदर हमने एस एक्स मॉडल एस एक्स ऑप्शनल मॉडल के अलॉय व्हील्स लगाए हैं which gives a very premium look to your car हमारे पास और भी बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल होते हैं मार्केट में, अगर हम आफ्टर मार्केट अलॉय व्हील्स पे जाते हैं बट जो डायमंड कट अलॉयज़ की, जो टॉप मॉडल वाले अलॉयज़ की फील है, ये बहुत ज़बरदस्त है। सोलह इंच का स्टॉक पे रिम लगा हुआ आता है। अगर मैं ई मॉडल या ई एक्स मॉडल पेट्रोल की बात करूँ, उसको अगर हम रिप्लेस करें सत्रह इंच के टायर का तो गाड़ी की एक जो हाइट है वो भी बढ़ जाती है और गाड़ी की लुक है वो भी बहुत प्रीमियम हो जाती है, जिसकी लुक आपके सामने है। जस्ट अभी हमने इसके अलॉय व्हील्स चेंज किए हैं अपोलो के टायर्स को अपोलो के टायर्स का रिप्लेस।
उसके बाद अब मैं आपको नज़र मरवाना चाहता हूँ इसके बाकी के काम में। ये गाड़ी यूपी स्पेशली यूपी से आई, गोंडा सिटी से हमारे पास स्पेशली हमारे पास काम होने के लिए आई, पाँच सात सौ किलोमीटर गाड़ी चली थी, ज़्यादा नहीं चली हुई है। और जो अब काम हुए हैं इसके अंदर वो मैं आपको नज़र मरवाऊँगा, इसके ऊपर आप ज़रूर ध्यान से देखिएगा। अगर आपके पास क्रेटा है तो आपको ये वीडियो देखना बहुत लाजमी है। आप सबसे पहले देख रहे हैं इसके अंदर रूफ रेल जो हमने लगाई है, जो अंदर से ब्लैक और बाहर से सिल्वर आपको देखने को मिलती है। इसकी हाइट भी बहुत अच्छी होती है और इसका मटीरियल भी फिट एंड फिनिश बहुत अच्छी होती है अपनी जगह पे। प्रॉपर प्रमोटर वगैरह लगा के पहले सरफेस को क्लीन किया जाता है सो that आपकी रूफ रेल की पेस्टिंग बहुत अच्छे से हो सके। उसके बाद मैं आपको दिखाना चाहता हूँ इसके अंदर हम लगाए हैं हुंडई ओरिजिनल डोर वाइजर्स। ये क्रोम लाइन में नहीं आते हैं, प्लेन आते हैं ब्लैक कलर के विद कार्बन फाइबर डिज़ाइन होता है इसके ऊपर, तो बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत अच्छी पकड़ होती है। क्रोम के हैंडल्स में आपको देखने को मिलेंगे। सेवन डी फ्लोरिंग इसमें आपको देखने को मिलेगी। अगर ऑडियो सेटअप की बात करूँ तो आगे पीछे हमारे हमने इन्फिनिटी रेफरेंस के स्पीकर इसके अंदर यूज़ किए हैं। पीछे हमने लगाए हैं कोएक्सियल, आगे लगाए हैं कंपोनेंट्स, प्रॉपर वाटर गार्ड्स का यूज़ किया गया है, प्रॉपर कपलर्स का यूज़ किया गया है सो that आपकी वायरिंग कहीं से कटे ना। वाटर गार्ड वाटर गार्ड इसलिए यूज़ किए जाते हैं सो that wiring डिस्ट्रॉ आपकी आवाज़ जो है डिस्ट्रॉट ना हो, स्पीकर वाइब्रेट ना करे और पानी से बचा रहे। साथ में आपको देखने को मिलेगा इसमें जो हमने इसके अंदर सेवन डी फ्लोरिंग की है, इसको हम नेसेसिटी भी कह सकते हैं, ज़रूरत भी कह सकते हैं, इसलिए क्योंकि अगर आपकी यूजेज ज़्यादा है आपकी कार में और अगर मिट्टी नीचे जाती है तो आपको ईजिली क्लीन रहता है, क्लीन करने को कोई प्रॉब्लम नहीं होती, आप इजीली क्लीन कर सकते हैं। ये फ्रंट में मैं आपको दिखा रहा हूँ स्पीकर्स की प्लेसमेंट और क्रॉस ओवर की प्लेसमेंट। जो ज़रूरी बात दिखा रहा हूँ वो दिखा रहा हूँ इसका प्रॉपर जो कपलर और साथ में वायरिंग करने का तरीका। अगर हम कोई भी ऑडियो सेटअप कर रहे हैं, चाहे हम तीन हज़ार रुपये का स्पीकर लगाएं, लेकिन अगर उसका वायरिंग करने का तरीका या वायरिंग जो हमने यूज़ किया वो ठीक नहीं है तो उसकी आपको आवाज़ नहीं मिलेगी। वायरिंग बहुत मैटर करती है एक ऑडियो सिस्टम से रिलेटेड। प्योर कॉपर वायर हम यूज़ करते हैं, चाहे हम स्पीकर कोई भी लगाएं। डिपेंड करता है कि स्पीकर हम लगा भी कौन सा रहे हैं। अब चाहे हम बेसिक भी लगाएं बट अगर वायरिंग अच्छी है तो वो बहुत अच्छी आवाज़ करता है। तो ये बेसिक पिलर्स होते हैं अगर हम कोई अच्छा ऑडियो सेटअप अपनी गाड़ी में कराना चाहते हैं। वायरिंग का काम अच्छे से अच्छा ही कराएं, प्रॉपर कपलर लगवाएं। ये आप ट्यूटर की प्लेसमेंट देख सकते हैं। ये मैं आपको सिर्फ इसलिए गौर करा रहा हूँ कि प्रॉपर आपको यहाँ पे अब दिखेगा ट्यूटर की प्लेसमेंट भी, इसको प्रॉपर तरीके से चिपकाया जाता है कि इसको लाए, मतलब मैं बोलूँ कि धूप में अगर ये जैसे पिघल के बाहर आने के कोई चांसेस ही ना बचे तो प्रॉपर ग्लू गन से इसको सेट किया गया सो that इसकी जो ग्रिप है वो वैसे की वैसे बनी रहे जैसे हमने अभी आपको करके दे दिया है। स्टीरियो इसके अंदर हमने लगाया ब्लॉपंक्ट का की लार्गो nine inches, nine inches, ten inches. Price थोड़ा हाइक हो चुका है, पहले वाले प्राइसेस पे अब नहीं रहा ब्लॉपंक्ट के स्टीरियो। इवन ब्लॉपंक्ट का क्या, कोई भी अब स्टीरियो एंड्रॉयड अगर आप लेते हैं तो वो पहले से जो 20-25 दिन पहले के रेट थे उससे हाइक हो चुका है काफ़ी। अब उस रेट पे माल नहीं मिलता। इवन ब्लॉपंक्ट का काफ़ी शॉर्ट भी है, बट फिर भी नाइन इंचज़ अवेलेबल है। ये आपके सामने इसकी ओरिजिनल फ्रंट ग्रिल देखने को मिल रही है आपको, जो एस एक्स मॉडल में अगर बात करूँ कि एस मॉडल से स्टार्ट हो जाती है, एस एस एक्स मॉडल में फ्रंट ग्रिल लगी आती है जो प्रॉपर क्रोम वाली होती है, बीच में सिल्वर आपको देखने को मिलता है, which gives a very premium look. इसको लगाने के बाद आप शायद मैं बोलूँ कि आगे से मैं लुक बोलूँ तो बहुत अच्छी और हाई एंड लुक हो जाती है। साथ में आपने लगाए हैं इसके अंदर फॉग लैम्प्स लगाए हैं with proper air scoop and proper relay की वायरिंग के साथ, जिससे आपके ऊपर
अब मैं आपको इस पे एक बार नज़र मरवाना चाहता हूँ। इसके जो हमने सीट कवर्स हमने इसके अंदर नहीं लगाए थे, कस्टमर को कंपनी ने ही एफओसी में दिए थे, तो इसके अंदर हमने इसके स्टीयरिंग रैप, सेंटर आर्मरेस्ट और साइड के डोर पैनल्स का काम किया है। जो मैं बोलूँ कि टॉप ऑफ द लाइन है, सॉफ्ट सिल्क नापा फैब्रिक हमने इसके अंदर यूज़ किया है, विच गिव्स अ मैं बोलूँ ना कि भाई एक बहुत ही सुपीरियर और एक फ़ाइन क्वालिटी वाला फैब्रिक मैं बोलूँ कि one of the very finest. Grip की बात करूँ तो आपके सामने इसकी ट्रिपल स्टिचिंग वाली सिलाई आपको नज़र आ रही होगी। एज टू एज आपको स्टीयरिंग रैप में सिलाई मिलेगी, प्रॉपर इसकी फिटिंग मिलेगी, प्रॉपर इसकी फिनिशिंग मिलेगी। जब आप स्टीयरिंग को पकड़ोगे आपको फील इतनी ज़बरदस्त आएगी कि हाँ आपने कोई एक काम कराया है, अगर आपने इस पर पैसे खर्चे हैं तो। स्टीयरिंग कंट्रोल हमने इसके अंदर लगाए हैं ओरिजिनल, और सेंटर आर्मरेस्ट, और आपको चारों डोर्स पैनल मैं नज़र मुराता हूँ। आप यहाँ पे इसका देख रहे हो डोर पैनल जो हमने किया है, आ, हमने पूरी एक थीम बना दी, स्टीयरिंग रैप, सेंटर आर्मरेस्ट और एक साइड के डोर पैनल्स का, ब्लैक कलर के विद सिल्वर कलर की थ्रेड, फिट एंड फिनिश आपके सामने है, एज टू एज आपको मिलेगा, सॉफ्ट सिल्क नापा फैब्रिक है इसका। फिटिंग फिनिशिंग की बात करूं तो आपके सामने है, मैं शायद वर्ड्स में आपको एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा, आपके सामने आप देख सकते हैं कि कितनी ज़बरदस्त की फिट एंड फिनिश आ रही है। और एक आपका ये आर्मरेस्ट का भी काम करता है, चाहे वो सेंटर वाली हो चाहे वो डोर पैनल्स पे हो, आपके सामने डोर पैनल है।